एक मीट आप सुनो भाई, मैंने ध्यान से आपको सुना है, सुनिये जरा, इस तरह से नहीं चले गाए, सदन में, मगर भारत सरकार की अरली वर्निंग सिस्टिम पर सवाल किये गए, इसलिए मैं कहता हूँ, प्लीज लिसन अस, प्लीज लिसन अस, मत चिलाइए, प्लीज प्लीटी डिजास्टर मेनेजमेंट किया, सभापती महुदय, स्टेटमेंट जो है भारत सरकार का, उनित्यानन जी ही बताएंगे, मगर मैं कुछ चीजों की सपष्टता करने के लिए, आपकी अनुमती से इस सदन के सामने खडा हुआ, सबसे पहले, इस गटना में, जितने भी लोग हताहत हुए हैं, जो गायल हुए हैं, वो सभी के परिवारजनों के साथ, मैं मेरी संद्वेदना व्यक्त करना चाहता हूँ, और बड़े दूख के साथ, आज मैं, उनके प्रती अपार संवेदना के साथ, इस अदन में खडा हुआ हूँ, जैसा मैंने पहले कहा कि सरकार की ओर से जवाब स्री नित्यानन्द राही देने वाले हैं, जब यहां पर एक गंटे की चर्चा आपने अनुमोदीत की, तब मुझे था कि आज का दिन साथ, रादनिती से परे रहेगा, इस पर रादनिती टिका टिपणियां नहीं होगी, खेर उद्येश से या जानकारी के अभाव से कुछ टिपणियां भी हुई और कुछ सदन को पुड़ा देश देखता है, इसलिए देश के सामने कोई गलत फेमी नहीं हो जाए, इसलिए मैं स्पष्टता करने के लिए खड़ा हुआ, दो सारोपन हुआ या जानकारी के अभाव में, मुझे मालूम नहीं है, मगर मुझे स्पष्टता करने है, मानने महुदेश, आपके माध्यम से सदन से और सदन के माध्यम से पुड़ा देश को, अल्ली वर्निंग, अल्ली वर्निंग, अल्ली वर्निंग, अल्ली वर्निंग, बोलते ही गए, अंगरे जी में जितने भी गंभीर प्रकार के सब्द है, अपने बासन में डाल कर इसको बताया गया, मैं सदन के सामने स्पष्टता करना चाहता हूँ 23 जुलाई को केरल सरकार को अल्ली वर्डिंग भारस सरकार की और से दे गई दी गई थे 23 जुलाई को साथ दिन फेले फिर 24 गो गई फिर 25 गो गई 26 तारीक को मान्यवर एक आगाया कि 20 सेंटिमीटर से ज़्यादा बारसा होगी बारी बारसा होगी लेंड स्लाइड होने की संभावना है मड भी रश होकर आ सकता है और लोग इसके अंदर दबकर मर भी सकते हैं मैं एक कुछ कहना नहीं चाहता है था मान्यवर मगर भारत सरकार की अर्ली वर्निंग सिस्टिम पर सवाल किये गए इसलिए मैं कहता हूँ प्लीज लिसन अस प्लीज लिसन अस मत चिलाइए प्लीज रीड इट जो वर्निंग बेजा है उसको पढ़िये जरा और इस देश में कई राज्य सरकारे ऐसी हैं जिन्हों ने इस प्रकार की वर्निंग का उप्योग करकर जीरो कैजूलिटी डिजास्टर मेनेजमेंट किया है मैं औरी सार राज्य सरकार के लिए भी उस वक्त हमारी नहीं थी नवीन बाबू की थी हमने साथ दिन पहले साइक्रोन का ऐलर्ट बेजा सिर्फ एक वक्ती मारा गया वो भी गलती से मारा गया गुजरास सरकार को हमने साइक्रोन का ऐलर्ट तीन दिन पहले बेजा एक पसू भी नहीं मरा साथ मगर मैं बड़ी विनम रता के साथ कहना चाहता हूं कि आप जो गिसे पिटे सब्द यहां लेकर आए हैं और डिमांड ही करते जा रहे हैं अल्ली वर्निंग सिस्टिम है भारत सरकार ने 14 के बाद अल्ली वर्निंग सिस्टिम के लिए 2000 करोर रुपया खर्च किया है और इसको साजा किया जाता है मानिवर साथ दिन पहले हर राज्य को सूचना भेजी जाती है और वो सूचना साइट पर सबके लिए भी उपलब्द मानिय सांसदों के लिए भी उपलब्द है मगर पूछ लोगों को है कि यहां की साइटे खोलते ही नहीं विदेश की ही खोलते है तो अब विदेश में तो इसकी अपने बाइब आप सुनो भाई, मैंने जयान साब को सुना है, शुनिये जराँ तरह से नहीं चलगा है, सदन है. I will not allow it. Facts and figures and details are being important, please. मैं तो उस उद्धेश ते ही कहता हूं, इसको सुनकर सभी राज्यय अलर्ट हो, early में alert हो जाए मेरा किसी को ताना लगाने का आशय नहीं है वर्सा के लिए early warning system है heat wave के लिए है तुफान के लिए है चक्रवाद के लिए है यहां तक बीजली के लिए भी early warning system है जो 10 मीट पहले बीजली अक्सांस रिखांग के साथ कहां गिरेगी वो सिधा collector को inform करती मगर इसका कोई जिक्रा नहीं कर रहा है मैं तो मानता हूँ जानकारी का अभाव होगा जानकारी का अभाव है तो भी ठीक नहीं है और राद नीती है मनेवर तो बहुत लुख़द है मनेवर कई सारे राज्यों ने इसका उप्योग भी किया है और परिणाम भी आ है और इस early warning system के तहर मैं आज सदन को बताना चाहता हूँ 23 तारिक को ही मेरे ही अनुमोदन से 9 NDRF की टीमे केरल के लिए लगवाना हो गई थी कि वहाँ लेंड्सलाइड आ सकता है भारेश सरकार ने 9 NDRF की टीमे विमान से वहाँ भेजी मैं पूछ सकता हूँ माने वर इतना मुझे पूछते हैं सारे लोग केरल सरकार ने क्या किया अनि अनधिक लोग रह रहे थे नहीं रहे रहे थे मगर वलरेवल सिचुएशन तो थी इनको सिट किया गया है क्या क्यूं नहीं किया गया कौन रोकता था और सिट किया तो मरे कैसे सिट सिट पहले नहीं किया गया है बाद में किया गया है जितना बोलोगे उतना नुकसान हो मैं बोलना नहीं चाहता परन्तु जब आप आरोपात्मक तरीके से बात के तो मैं सांती से यहां बेटका सुनने ही आए मैं आज आप ते माध्यम से कहना चाहता हूं कि अर्ली वर्निंग सिस्टिम नरेंद्र मोदी जी 2014 में प्रदान मंत्री बने 2016 से यह प्रोजेक्ट चालू हुआ और तेईस तक दुनिया की सबसे आधुनिक अर्ली वर्निंग सिस्टिम कहीं पर है तो भारत में और इसका साथ दिन पहले साथ दिन पहले इसका अनुमान देने वाले चारही देशे उसमें से एक भारत ही मगर उसको पढ़ना पड़ता है डिमांड करने से कुछ नहीं होता मानेवार जो उन्होंने कहा कि वई डिजास्टर के पैसे रिलीज करने का राज्य के साथ पास अधिकार नहीं है वो गलत है मानेवार इसकी भी सपश्टा करना करता हूँ की सदन का रेकोर्ड साप रहना चाहिए स्टी आरेफ में 10% रासी कोई भी राज्य अपने हिसाब से अपनी गाइडलाइन से इस्यू कर सकता है और 100% रासी भारत सरकार की जो गाइडलाइन इस्यू हुए है गाइडलाइन इस्यू के किसी भी पर्मिसन की भारत सरकार की जरूरत नहीं है गाइडलाइन को सिर्फ फॉलो करना है मगर जो ये डिजास्टर के पैसे हैं और कोई हेड के अंदर तो खर्च नहीं हो सकते हमें इतना तो चेक एंड बैलेंस रखना पड़ेगा तो फिर भी 10% खर्च तो डिजास्टर के नाम स कुछ भी आप करें कोई नहीं पूरता है 19% 90% खर्च आप गाइडलाइन के हिसाब से डिजास्टर के लिए बारत सरकार की कोई पर्मिसन लेने की जरूरत नहीं और बंगाल का भी कहा मानेवर डिटेल स्टेटमेंट नित्यानन जी पड़ेगी मैं स्ट्रक्चर स्टेटमें नहीं दे रहा हूं सिर्फ पश्टताए कर रहा हूं मानेवर बंगाल का भी कहा हमने 6,244 करो रूपया 14 से 24 तक बंगाल के एप्रू किये हैं और जीस प्रकार से इनके खर्च का हिसाब आता है इस हिसाब से रिलीज होते हैं उसमें से 4,619, 419 करो रूपया हमने रियम्बर् पुड़ा प्रोब्लेम है इसाब बेजने में अब वो तो मैं अच्छे से नहीं कर सकता है अब बंगाल ने ही करना पड़ेगा एकाउंट देना पड़ता है तो सरकार है कोई पोलिटिकल पार्टी नहीं है न सरकार के कुछ रूल्स होते हैं रेगूलेशन होते हैं अकाउं करों रुपिया इनका रिलीज हो चुका है और मैं फिर से कहना चाहता हूं मानिवर अडली वर्निंग सिस्टिम दी गई थी इसलिए 23 तारिक को हमने एंडी आरेप की नौ बटा लेने वहाँ पर एक सकना नौ बटा लेने वहाँ पर हमने बेद दी थी और तीन कल रवाना कर है एंडी आरेप की बटा लेने उतरने से भी अलर्ट अगर हो जाते तो काफी कुछ बच जाता अगर मैं किसी पर दोसारोपन नहीं करना चाहता हूं इस समय है केरल की सरकार के साथ खड़ा रहने का केरल की जनता के साथ खड़ा रहने का और जोन लोग उनकी हानी हुए उन के साथ खड़ा रहने का मैं सदन को विश्वास दिलाना चाहता हूं irrespective of party politics नरेंद्र मोधी सरकार केरल की जनता और केरल की सरकार दोनों के साथ चट्टाम की तर खड़ी रहेगी किसी को संसे रखने की जड़ी